ओम शांति। बने हो। ये हमारा ईश्वरीय परिवार है, दैवी परिवार है। परिवार किसको कहते हैं? यूँ तो आजकल एक प्रथा सी बन गई है, एक सिस्टम, एक फैशन बन गया है। कोई भी है, ये कौन सा परिवार है, कोई स्कूल है, कहते हैं ये हमारा परिवार है। कोई ऑफिस में काम करते हैं, कहते हैं ये परिवार है। को, कोई व्यापारी हैं, कहते हैं ये हमारा परिवार है। तो परिवार शब्द को लोग यूज तो करते हैं, मगर परिवार का मतलब क्या है? क्या सचमुच हम परिवार की फीलिंग में रहते हैं? हम भी कहते हैं ये हमारा ईश्वरीय परिवार है, दैवी परिवार है। परिवार में सबसे पहले पहले क्या होता है? परिवार में सबसे पहले एक दूसरे के लिए चाहे कुर्बानी को हो चाहे त्याग को। घर में आपके दो बच्चे हैं, एक बड़ा है एक छोटा है। आप उन दोनों बच्चों में कौन सी भावना पैदा करते हो? मान लो दोनों बच्चों के बीच में एक खिलौना है या एक चॉकलेट है, बिस्कुट है। अब छोटे वाला रोता है कि नहीं मुझे चाहिए, मुझे। आप बड़े बच्चे को क्या सिखाते हैं? देखो तुम तो बड़े हो ना, ये तुम्हारा छोटा भाई या बहन है, तुम इसको दे दो, बोलो लो तेरे को हम और देंगे। तो सबसे पहले त्याग की भावना परिवार में सिखाई जाती है। माँ बाप देखो बच्चों के लिए कितना त्याग करते हैं, माँ देखो बच्चे के लिए कितना सहन करती है। कभी माँ नहीं कहती मैं तो इतना सहन करती हूँ। हम तो किसी की अगर एक दिन बात सहन कर लेंगे ना तो फिर देखो चार दिन सुनाते ना, मैंने तेरे लिए सहन नहीं किया था, बस वही। तो रियली देखो मेरे अंदर, अगर हमारे अंदर ये दो शक्तियां आए ना, त्याग और सहन, तो ही वास्तव में समझना कि मैं इस परिवार का सदस्य हूं, वरना नहीं हूं। अगर हमारे अंदर ईर्ष्या, द्वेष, कंपटीशन, एक दूसरे को ऐसे टेढ़ी आंख से देखना है, ऐसा बड़ी बड़ी आंख से, चाहे आप लौकिक में रहते हैं चाहे अलौकिक में रहते हैं, सचमुच देखो मेरे अंदर परिवार की फीलिंग है। लौकिक में भी आप देख लो आजकल झगड़े क्यों हैं, मैं ही क्यों सहन करूं, क्योंकि आजकल तो बराबर की भावना है ना, मैं भी कमाती हूं तू भी कमाता है, बराबर है, मैं ही सारा काम क्यों करूं।
जब तक हमारे अंदर त्याग नहीं है, कुर्बानी नहीं है, एक दूसरे के लिए स्नेह, प्रेम, रिस्पेक्ट नहीं है, कैसे कहेंगे परिवार? तो हम सारा दिन इस चीज को महसूस करें, मैं जहाँ भी रहता हूं, रहती हूं, मेरे अंदर परिवार की भावना है। पहले देखो, अगर परिवार की भावना नहीं है आपका योग भी नहीं लग सकता। मैं आपको बता देती हूँ, आप करके देख लीजिए। भले कहेंगे मैंने तो चार घंटा योग किया, मुरली पढ़ी, मुरली सुनी, क्लासेस सुनी, मैंने तो कराई भी, और तुम्हारी फीलिंग कौन सी है? सारा टाइम झड़मुई जंगमुई, तेरी मेरी, मैं क्यों झुकूं, मैं क्यों बोलूं। आप परिवार के सदस्य नहीं हैं। ये बहुत गहरी बात है। हम लोग जब शुरू शुरू में ज्ञान में आए ना, बस यही चीज थी। यज्ञ बहने और अपने को हमने अलग नहीं पाया। ये लगता था ये बहनें हमारी हैं। आजकल तो बहुत से भाई बहन बस आते हैं, मुरली सुनी और चले गए। हमारी मनोहर दादी जी हमेशा कहा करती थी, अरे भाई शिव बाबा तुम्हारा मात पिता है, शिक्षक है, सतगुरु है, तुम समझते हो शिव बाबा तुम्हारा मात पिता है? खाली आते हो तुम तो शिक्षक समझते हो, खाली आते हो पढ़ के चले जाते हो। परिवार में कैसे रहा जाता है? एक दो से बोला जाता है, प्यार से रहा जाता है, पूछा जाता है। <clears throat> आप अपने परिवार में घर से बाहर जाते हैं, कहते हैं भाई मैं बाहर जा रहा हूं, कुछ लाना तो नहीं है, फलाने से मिलने जा रहे हैं, कुछ करना तो नहीं है। और बहुत से भाई बहन तो आते हैं, मुरली सुनी बस गए, प्राप्ति नहीं होगी, प्रभु प्रेम की शक्ति नहीं आपको मिलेगी। परिवार हमें बांधता है, इस पर हम सबको काम करना चाहिए। क्या मैं इस ईश्वरीय परिवार, दैवी परिवार का सदस्य हूं? देखो अपने आप को, हूँ मैं इस दैवी परिवार का सदस्य? पहले मैं हूँ, दूसरे को ना देखो आप ऐसे करते हो, आप ऐसे करते हो। मैं हूँ, मैं क्या करती हूँ या मैं क्या करता हूँ। मेरा परिवार है, मैं अपने परिवार के लिए क्या करती हूँ।
परिवार में डिसेबल बच्चा भी होता है। माँ बाप का सबसे ज़्यादा प्यार किससे होता है? हमने देखे हुए हैं बहुत से परिवार, उनको दो दो चार चार बच्चे होते हैं, लेकिन उनका पूरा फोकस किस पर रहता है? जो रिटार्डेड चाइल्ड है ना, जो डिसेबल है, सारा टाइम उसी में लगे हुए हैं। अगर हमारा कोई संस्कार स्वभाव कड़ा है तो हम भी तो क्या है, डिसेबल है ना। मेरी कमजोरी, मैं डिसेबल हूँ, तो हम बुराई तो जल्दी से, ऐसा है, अरे छोड़ो इसको, तो तुम्हें भी का, क्या कहा जाएगा, छोड़ो इसको, बीज ही छोड़ने का डाला है ना। तो आज बाबा की मुरली बस यही है, सारा दिन बैठ के ये महसूस करो, सचमुच मैं बाबा का सच्चा बच्चा हूँ। ऐसा नहीं हम तो बहुत अच्छा योग करते हैं, बहुत अच्छी मुरली सुनते हैं, हमें बहनें कोई सेवा कहती हैं, हम सेवा भी कर लेते हैं। वो तो आपके घर में सर्वेंट होती है, वो आती है, अपना काम करती है, चली जाती है, महीने की तनख्वाह आपको दे देते हैं। हम भी थोड़ी बहुत सेवा करते हैं, टोली मिल जाती है तनख्वाह, टोली हमारी तनख्वाह है। कोई सारा दिन सेवा कर लेता है तो ज्यादा से ज्यादा भोजन खा लेता है और क्या करता है। लेकिन जब तक हमारी शुभ भावना नहीं है, कैसे मानेंगे ये हमारा दैवी परिवार? मीठे बच्चे, ये अभी आज से यही शुरू हो रहा है ना, संस्कारों का शुद्धिकरण मास, मम्मा मास। ऐसे नहीं, मैंने तो अपने संस्कारों का बहुत परिवर्तन किया है। मेरे आसपास वाले लोगों को कहना चाहिए कि आपने परिवर्तन किया, मैं ना कहूं, लोग कहें, तब मानेंगे कि आपने परिवर्तन किया, शुद्धिकरण किया है।